महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव की तैयारियां जोरों पर हैं। सभी दल पूरी ताकत झोंक रहे हैं। तमाम राजनीतिक पार्टियां अपने अपने उम्मीदवार फाइनल कर रही हैं और मंगलवार को नामांकन का आखिरी दिन था और आज सभी पार्टियों ने अपने उम्मीदवार फाइनल कर लिए हैं। महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव के लिए sharad pawar की एनसीपी ने उम्मीदवारों की पांचवीं लिस्ट जारी कर दी। पांचवीं और आखिरी लिस्ट में पार्टी ने 5 प्रत्याशियों के नामों का ऐलान किया। इस लिस्ट में माढ़ा, मुलुंड, मोर्शी, पंढरपुर और मोहोल से प्रत्याशियों की घोषणा की गई है। महाराष्ट्र में नामांकन की मंगलवार को आखिरी तारीख थी। एनसीपी sharad pawar गुट ने माढ़ा से अभिजीत पाटिल, मुलुंड से संगीता वाजे को उम्मीदवार बनाया। वहीं मोर्शी से गिरीश कराले, पंढरपुर से अनिल सावंत और मोहोल से राजू खरे को टिकट दिया। तो इस तरह से एनसीपी sharad pawar गुट ने 5 और प्रत्याशियों के नामों का ऐलान किया है और अब तक एनसीपी sharad pawar गुट ने 87 प्रत्याशियों को मैदान में उतारा है। बता दें कि एनसीपी ने पार्टी की पहली सूची 24 अक्टूबर को जारी की थी, जिसमें 45 उम्मीदवारों के नामों का ऐलान किया गया था। इसके बाद 26 अक्टूबर को 22 प्रत्याशियों की दूसरी लिस्ट जारी करी गई थी, जबकि 27 अक्टूबर को 9 प्रत्याशियों की तीसरी सूची और 28 अक्टूबर को 7 प्रत्याशियों की चौथी लिस्ट जारी की गई। पार्टी ने पांचवीं और आखिरी सूची में 5 प्रत्याशियों के नामों का ऐलान किया। इस तरह पार्टी ने कुल 87 सीटों पर अपने उम्मीदवार उतार दिए हैं और अब माना जा रहा है कि एनसीपी sharad pawar गुट 87 सीटों पर ही महाराष्ट्र में चुनाव लड़ेगा। आपको बता दें कि महाविकास अघाड़ी की जो बैठक हुई थी, सीट बंटवारे पर जो बातें हुई थी, उस मीटिंग में ये निर्धारित हुआ था पहले कि एनसीपी sharad pawar गुट, कांग्रेस और शिवसेना यूबीटी 85-85 सीटों पर चुनाव लड़ेंगे और बाकी बची हुई सीटें सहयोगी दलों को दी जाएंगी। लेकिन नामांकन का आखिरी दिन आते आते एमवीए में सीटों पर बात नहीं बन पाई, पेच लगातार फंसा रहा। अब sharad pawar गुट ने 87 उम्मीदवार अपने मैदान में उतारे हैं और कांग्रेस की अगर बात करें तो कांग्रेस भी इस 85 सीटों के आंकड़े से आगे बढ़ गई है। उसने 100 से ज़्यादा सीटों पर अपने उम्मीदवारों का ऐलान किया है। वहीं अगर शिवसेना यूबीटी की बात करें तो उसने भी 85 से ज़्यादा सीटों पर अपने प्रत्याशी उतार दिए हैं और कहा यह भी जा रहा है कि एमवीए की कई सीटें ऐसी भी हैं जहां पर शिवसेना यूबीटी और कांग्रेस के प्रत्याशी आमने सामने हैं। वहीं कुछ सीटें ऐसी हैं जहां एमवीए में फ्रेंडली फाइट देखने को मिलेगी। पंढरपुर में कांग्रेस और एनसीपी sharad pawar एक दूसरे के आमने सामने होंगे। यहां एनसीपी एसपी ने अनिल सावंत को उतारा तो कांग्रेस ने भागीरथ भालके को टिकट दिया है। वहीं सोलापुर साउथ सीट पर कांग्रेस और शिवसेना यूबीटी की फ्रेंडली फाइट देखने को मिलेगी। उनके प्रत्याशियों का मुकाबला बीजेपी से होगा।
बीजेपी ने यहां से सुभाष देशमुख को उम्मीदवार बनाया है, जो कि यहां के निवर्तमान विधायक भी हैं। बता दें कि महाराष्ट्र में निर्वाचन आयोग की ओर से विधानसभा चुनाव के कार्यक्रमों की घोषणा हो चुकी है। राज्य में विधानसभा चुनाव की सभी 288 सीटों पर एक ही फेज में 20 नवंबर को मतदान होने हैं। वहीं नतीजे 23 नवंबर को घोषित किए जाएंगे। मौजूदा विधानसभा का कार्यकाल 26 नवंबर को समाप्त हो रहा है। तो अगर महाराष्ट्र की राजनीति को देखा जाए तो महाविकास अघाड़ी और महायुति के बीच मुकाबला होना है। महाविकास अघाड़ी में कांग्रेस, शिवसेना यूबीटी यानी कि उद्धव ठाकरे की पार्टी और NCP sharad pawar गुट शामिल है। ये एमवीए की तीन बड़ी पार्टियां हैं। वहीं अगर महायुति की बात करें तो महायुति में भी तीन बड़े दल हैं, जिनमें बीजेपी और शिवसेना शिंदे गुट और साथ ही साथ NCP ajitpawar गुट शामिल है। यानी कि महाराष्ट्र में तीन तीन दलों का मुकाबला होना है और पहली बार महाराष्ट्र के विधानसभा चुनाव में ऐसा हो रहा है जब 6 बड़े दल पूरी ताकत झोंक रहे हैं और चुनावी मैदान में उतरे हैं। Video desk, amarujala.com।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाएं और Facebook पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें। 8 मिलियन प्लस सब्सक्राइबर, आपके इस भरोसे के लिए बहुत धन्यवाद।